हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज हम करने वाले हैं atgrade अभ्यास पुस्तिका कक्षा 8 सामाजिक विज्ञान का सॉल्यूशन और पाठ का नाम है 18 क्रांतिकारी आंदोलन। और डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है तो वहाँ से जाकर आप अन्य सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देख सकते हैं। आइए बच्चों शुरू करते हैं। ठीक है बच्चों, देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है कि चाफेकर बंधुओं को किस घटना के कारण सजा दी गई। देखो, क्रांतिकारी आंदोलन अंग्रेजों के खिलाफ और भारत की आज़ादी के लिए जितने भी आंदोलन हुए हैं उन आजा उन आंदोलन को इसमें वर्णन किया गया है। किन किन क्रांतिकारियों ने उन आंदोलन में भाग लिया, जैसे कि चाफेकर बंधुओं को किस घटना के कारण फांसी की सजा दी गई। तो देखो बच्चों, अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में, यानी सन अठारह सौ सत्तानवे में पुणे में दामोदर और बालकृष्ण चाफेकर, राइटिंग को मैनेज करें प्लीज, ठीक है बच्चों। चाफेकर बंधुओं ने प्लेग समिति के प्रधान रैंड एंड लेफ्टिनेंट रेहर्स्ट की हत्या कर दी, इसलिए इस घटना के कारण उनको जो है फांसी की सजा हुई। महाराष्ट्र के क्रांतिकारियों के नाम लिखना है तो देखो, महाराष्ट्र के वासुदेव बलवंत फड़के, बाद वो इधर है वीर सावरकर, खुदीराम बोस, विनायक रानाडे और श्यामजी वर्मा। और पंजाब के हो गए अपने कौन कौन से, लाला लाजपत राय, अजीत सिंह, लाला हरदयाल, मदन सिंह ढींगरा। श्यामजी वर्मा द्वारा विदेशों में क्रांतिकारी गतिविधियों को किस प्रकार संचालित किया गया? तो देखो बच्चों, विदेशों में क्रांतिकारी गतिविधि का संचालन करने के लिए श्यामजी वर्मा ने 1905 में लंदन में हाउस ऑफ इंडिया की स्थापना की। 1907 में जर्मनी के स्टुटगार्ट में सम्मेलन भी किया। ठीक है, आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन में श्रीमती भीकाजी कामा द्वारा क्या योगदान दिया गया? तो देखो, 1907 में जर्मनी के स्टुटगार्ट में अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन में सर्वप्रथम मैडम जी कामा द्वारा भारत की स्वतंत्रता की कल्पना के साथ भारतीय राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। कहाँ पर? जर्मनी के। ठीक है, गदर पार्टी के प्रमुख नेता कौन थे, क्या उद्देश्य था गदर पार्टी का? तो देखो बच्चों, गदर पार्टी के प्रमुख कार्यकर्ता थे लाला हरदयाल जी। और लाला हरदयाल जी गदर पार्टी का प्रमुख उद्देश्य यह था कि स्थानीय क्रांतिकारियों की सहायता कर अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करना था। ठीक है, और प्लीज बच्चों डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है तो अन्य सब्जेक्ट का सॉल्यूशन भी देखें, राइटिंग को मैनेज करें और वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। क्वेश्चन नंबर छठवां है, क्रांतिकारी आंदोलन में चंद्रशेखर आजाद के योगदान के बारे में लिखिए। चंद्रशेखर आजाद का क्या योगदान है भारत देश को आज़ादी दिलाने में? ठीक है, जैसा कि आप सबको पता है चंद्रशेखर आजाद एक बहुत ही महान क्रांतिकारी हैं, हैं, ठीक है, थे नहीं हैं, क्यों? क्योंकि वो तो अमर हैं। ठीक है, तो इन्होंने काकोरी कांड, सैंडर्स, काकोरी कांड में जो भी हुआ उसकी वजह से सैंडर्स को मारने में असेंबली बम केस में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वे चौदह वर्ष की आयु में असहयोग आंदोलन से भी जुड़े थे, ठीक है। और आप जैसा जानते हैं कि अल्फ्रेड पार्क में इलाहाबाद के उन्होंने अपनी कनपट्टी पर गोली रख के अपने आप को शहीद कर लिया, ठीक है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का क्या नारा था? तो नेताजी का नारा था, तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 138। क्रांतिकारी आंदोलन के द्वितीय चरण के क्या उद्देश्य थे? तो देखो बच्चों, क्रांतिकारी आंदोलन के द्वितीय चरण के उद्देश्य थे कि क्रांति के माध्यम से औपनिवेशिक सत्ता को उखाड़ फेंकना और क्रांति द्वारा आज़ादी प्राप्त करना, ठीक है। ये जो है क्रांतिकारी आंदोलन के प्रमुख उद्देश्य थे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्रांतिकारी आंदोलन के उदय के उत्तरदायित्व परिस्थितियां। कौन सी ऐसी परिस्थितियां हैं पनपी जिसके कारण जो है आंदोलन का उदय हुआ, लोगों ने विद्रोह करना चालू किया। ब्रिटिश सरकार की उपेक्षापूर्ण नीति, उपेक्षापूर्ण नीति, ठीक है, लॉर्ड कर्जन की प्रतिक्रियावादी नीति, ठीक है, बंगाल को दो भागों में विभाजित करना और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का प्रभाव जो था, अंतर्राष्ट्रीय घटना मतलब कि अन्य देश यानी विदेशों में जो दूसरे देशों को भी बनाए थे, जैसे कि फ्रांस और जर्मनी जैसे अन्य देश भी कॉलोनी बनाए थे, उनको छोड़ना पड़ा। उसी तरह से भारत में भी जागृत हुआ तो उनको भी छोड़ना पड़ा। स्वतंत्रता आंदोलन में आज़ाद हिंद फौज की क्या भूमिका थी? तो देखो बच्चों, भारत को आज़ादी दिलाने के लिए आज़ाद हिंद फौज का गठन किया गया। 1944 में आज़ाद हिंद फौज भारत की पूर्वी सीमा तक पहुंचने में सफल रही। 1944 में कोहिमा में भारतीय झंडा फहराया। इस तरह से चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर में जल्दी ही। Take care.